SolidWorks में सीएनसी ऑपरेशन या मिल ऑपरेशन किस तरह से अप्लाई किया जाता है, उसके सारे फीचर्स किस तरह से हम यूज़ करेंगे वो आज सीखेंगे। देखिए मैं यहाँ पे जैसे इसका सिमुलेशन दे देता हूँ। देखिए इस तरह से ये वर्क करता है। अब इसको हम किस तरह से क्रिएट करेंगे, इस तरह का आ, कोई भी पार्ट हमें मशीनिंग करना है या सीएनसी मिल ऑपरेशन इसका सेट करना है तो किस तरह से करेंगे उसके बारे में आज जानेंगे। तो चलिए हम सबसे पहले स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें ऐसा कोई पार्ट क्रिएट करना पड़ेगा जो भी आपका आ, मशीनरी पार्ट है जिसको हम मशीनिंग करना चाहते हैं। तो देखिए हमने यहाँ पे हमने यहाँ पे एक न्यू पेज ओपन किया है। तो सबसे पहले हम टॉप प्लेन सिलेक्ट कर देते हैं। पहले हम यहाँ पे हमारा कोई पार्ट क्रिएट करेंगे। तो मैं यहाँ पे सेंटर रेक्टेंगल क्रिएट करता हूँ और इसकी सिंपली साइज दे देते हैं हॉरिजॉन्टल 150 mm and vertical 100 mm और सिंपली ओके करना है। फिर फिलेट में जाना है। फिलेट में यहाँ पे 10 mm, सारे कॉर्नर हमारे 10 mm फिलेट अप्लाई कर देना है और सिंपली ओके करना है। फिर फीचर में जाना है और यहाँ पे एक्सट्रूड बॉस अप्लाई कर देना है। यहाँ पे एक्सट्रूड बॉस हम अप्लाई करेंगे ब्लाइंड कंडीशन अप साइड में 20 mm। टॉप फेस को सिलेक्ट करना है, स्केच। यहाँ पे कुछ कट्स हमें देने हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे एक centre point straight slot create करेंगे। अब इसका डायमेंशन हम अप्लाई कर देते हैं। ये है 12 mm, रेडियस 12 mm है, इसकी विड्थ हो गई 24 mm। फिर इसकी लेंथ रहेगी 100 mm।
और यहाँ से इसकी हाइट रहेगी 28 mm और ओके कर देना है। अब आपको इस पॉइंट को सिलेक्ट करना है और कंट्रोल की को होल्ड होल्ड करके रखना है, फिर इस पॉइंट को सिलेक्ट करना है और मेक रिलेशन वर्टिकल। ये स्केच हमारा फुली डिफाइन हो गया है। अब सेकंड स्केच इसी फेस पे हमें क्रिएट करनी है, तो फिर से एक सेंटर स्लॉट क्रिएट करेंगे। इसकी साइज दे देते हैं हम 32, रेडियस इसकी रहेगी 12.5 mm। फिर इस, इस पॉइंट ओरिजिन पॉइंट से सेंटर पॉइंट, सेंटर लाइन, इसका डिस्टेंस रहेगा 51 mm। और सिंपली इस बॉटम फेस से इस पॉइंट की हाइट रहेगी 50 mm। अब एक लाइन क्रिएट करना है, एक थर्ड, थर्ड वाला यहाँ पे स्केच और क्रिएट करना है हमें। लाइन क्रिएट करनी है यहाँ पे, ट्रायंगल इस तरह से हम यहाँ पे ड्रॉ कर रहे हैं। अब सिंपली इसकी हाइट रखनी है हमें, इसकी हाइट रखेंगे 50 mm। फिर यहाँ इस एज से इसका डिस्टेंस 45 mm और इसका एंगल 55 और इस लाइन से इस लाइन, इस लाइन का डिस्टेंस रहेगा 135 mm।
देखिए इस तरह से ये ड्रॉ, ये स्केच भी हमारा कंप्लीट हो गया है। यहाँ पे हम फिलेट अप्लाई कर देते हैं। फिलेट यहाँ पे फाइव का रहेगा, फाइव एम एम। ओके, चलिए फिलेट हम बाद में अप्लाई करेंगे। यहाँ पे एक और ट्रायंगल क्रिएट करना है हमें। अब हमें क्या करना है, सिंपली इस लाइन को सिलेक्ट करना है और इस लाइन को सिलेक्ट करना है और इक्वल कर देना है। फिर इस लाइन को सिलेक्ट करना है और इस लाइन को सिलेक्ट करना है और इक्वल कर देना है। अब एक और लाइन है, इसे भी सिलेक्ट कर देते हैं और इसे भी सिलेक्ट कर देते हैं, फिर इक्वल कर देते हैं। अब सिंपली इस लाइन, इस पॉइंट को सिलेक्ट करना है और इस लाइन को सिलेक्ट करना है और कोइंसिडेंट रिलेशन कर देना है इसका। फिर इस लाइन से इस लाइन का डिस्टेंस रहेगा 45 mm और ओके कर देना है। देखिए तो इस तरह से हमारा ये स्केच भी फुली डिफाइन हो गया है। अब हम 5 mm फिलेट अप्लाई करेंगे। तो सिंपली इस तरह से चलिए हम एक एक ही कर देते इसको, टू थ्री, फिर इस वाले एंगल को भी, ट्रायंगल को, इसको भी सेट कर देते हैं, फिलेट अप्लाई कर देते हैं और ओके कर देना है। देखिए इस तरह से हमारा स्केच कंप्लीट हो गया है। अब इसे एग्जिट कर देते हैं। अब हमें फीचर में जाना है और एक्सट्रूड कट अप्लाई करना है। तो फर्स्ट वाला हमें इस, ये जो स्केच है इसे सिलेक्ट करना है, जो स्लॉट हमने फर्स्ट में क्रिएट किया था। तो इसकी डीप रहेगी 12 mm और ओके कर देना है। फिर से स्केच को सिलेक्ट करना है, एक्सट्रूड कट, इस वाले स्लॉट को सिलेक्ट करना है और इसका डिस्टेंस, इसका डीप रहेगा 15 mm और ओके कर देना है। फिर थर्ड वाला इस स्केच को हम एक्सट्रूड कट अप्लाई करेंगे। सिलेक्ट काउंटर, इसको ओपन कर देना है और यहाँ पे देखिए इस वाले स्केच को और इस वाले स्केच को सिलेक्ट करना है और इसकी डीप रहेगी 8 mm और ओके कर देना है। देखिए इस तरह से ये हमारा कंपोनेंट क्रिएट हो गया है। अब हमें सिंपली इसमें material अप्लाई करना है। तो आपको यहाँ पे देखिए पार्ट थ्री ऊपर वाला, इसमें राइट क्लिक करना है। इस पर राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए material, इस material को हम सिलेक्ट करेंगे। यहाँ पे देखिए एडिट material है और जस्ट इसके नीचे जो भी दूसरे material है जो रेगुलर यूज होने वाले वो सारे शो हो रहे हैं। तो हम एडिट material में जाएंगे। देखिए इस तरह से एडिट material करेंगे तो यहाँ पे देखिए ये सारे इसके material के टाइप है यहाँ पे शो हो गए हैं। अब हमें एल्यूमिनियम में जाना है, एल्यूमिनियम एलॉयज़। एल्यूमिनियम एलॉयज़ में जाके देखिए यहाँ पे 1060 एलॉय, सिंपली इसे सिलेक्ट कर देते हैं और अप्लाई कर देना है। यहाँ पे देखिए एल्यूमिनियम में भी बहुत सारे टाइप है, ये सब इसके material के टाइप है। तो हमें सिंपली ये ऊपर वाला ही सिलेक्ट करना है और अप्लाई कर देते हैं। तो ये हमारा एल्यूमिनियम कंपोनेंट क्रिएट हो गया है। अब हम इसमें इसको मशीनेबल मशीनिंग करना है हमें, आ, मिल ऑपरेशन इसका सेट करेंगे। तो इसके लिए क्या करेंगे, इसके लिए देखिए यहाँ पे देखिए ये पार्ट, ये सारे आइकन दिख रहे हैं, इसके जस्ट यहाँ पे एक एरो है, इसको इस तरह से ओपन कर देना है। ओपन करने के बाद देखिए यहाँ पे SolidWorks operation ट्री, इसको सिलेक्ट करना है। इसको ओपन करते ही देखिए ये सारे इस तरह से इसका इंटरफेस आ जाएगा। अब यहाँ पे देखिए SolidWorks CAM NC manager, इस पर राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए डिफाइन machine, तो सबसे पहले हम machine डिफाइन करेंगे इसके लिए, इस जॉब के लिए कौन सा machine बेटर रहेगा, तो डिफाइन machine पर क्लिक करना है।
डिफाइन मशीन को क्लिक करते ही देखिए इस तरह से एक dialogue block dialogue box open हो जाएगा। डायलॉग बॉक्स ओपन होने के बाद यहाँ पे मशीन, यहाँ पे देखिए दो मशीन शो हो रहे हैं, मिल मशीन और टर्न मशीन। तो ये मिल मशीन का इस ये जॉब मिल मशीन के लिए है, ये टर्निंग मशीन का जॉब नहीं है, इसलिए हम मिल मशीन को सिलेक्ट करेंगे। यहाँ पे फोर एक्सिस, फाइव एक्सिस दो है, दो टाइप के। बाकी एक्स्ट्रा मशीन आप जो भी अपने अकॉर्डिंग मशीन यूज होता है वो इसमें आप एक्सपोर्ट कर सकते हैं। तो अभी हम फोर एक्सिस का मशीन इसको सिलेक्ट कर देते हैं या डायरेक्ट मिल मैट्रिक मशीन इसको सिलेक्ट कर देते हैं। यहाँ पे देखिए दूसरे भी है, इसके सारे टूल्स जो भी यूज होने वाले हैं वो सारे टूल्स यहाँ पे शो होंगे, बट हमें सिंपली यहाँ पे मशीन सिलेक्ट कर देना है, सिलेक्ट पे क्लिक करना है और ओके करना है। मशीन सिलेक्ट हो गया, देखिए मशीन मिल मैट्रिक यहाँ पे एंटर हो गया है। अब फिर से यहाँ पे राइट क्लिक करना है और इसके machinable feature Extract करने हैं, तो सिंपली इस पर क्लिक करना है। ये ऑटोमेटिक सिस्टम Extract करेगा इसके सारे फीचर्स। देखिए इस तरह से इसके सारे जो भी कितने कट्स है वो यहाँ पे शो होंगे। ऑबराउंड पॉकेट, इरेगुलर पॉकेट, वो सारे जो भी इतने फंक्शन होंगे वो सब यहाँ पे शो हो जाएंगे। अब फिर से राइट क्लिक करना है और यहाँ पे Extract machinable feature इसको सिलेक्ट करना है। फिर से राइट क्लिक करना है और यहाँ पे देखिए जनरेट operation plan, इस पर क्लिक करना है। तो सारे ऑपरेशन जनरेट हो जाएंगे, सिस्टम खुद सब सेट कर देगा आपका जॉब कैसा है और कौन से ऑपरेशन इसमें होने वाले हैं। देखिए यहाँ पे रफ मिल, फिर रफ मिल, फिर काउंटर मिल, ये सारी कटर यहाँ पे सेट होने वाली है। अब राइट क्लिक, फिर से राइट क्लिक करेंगे। राइट क्लिक करने के बाद इसका toolpath toolpath हम सिलेक्ट करेंगे, toolpath क्रिएट करेंगे। इससे पहले हम देखिए यहाँ पे स्टॉक मैनेजर में स्टॉक का समझ लेते हैं। स्टॉक मटेरियल, स्टॉक का मतलब हुआ कि हमारे पास जो भी जॉब क्रिएट करना है, जो भी मशीनिंग करना है, उसका मटेरियल कितना है हमारे प्लस, हमारे पास प्लस साइज कितनी है। तो यहाँ पे स्टॉक मैनेजर में राइट क्लिक करना है और एडिट डेफिनेशन में जाएंगे हम। देखिए एडिट डेफिनेशन में जाने के बाद यहाँ पे देखिए ये है हमारा, ये फाइनल साइज है। देखिए इस तरह से। अब आप इसमें प्लस साइज करना चाहते हैं तो ये देखिए ये साइडों में से साइज बढ़ेगी इसकी, फिर ये वाई एक्सिस में हाइट बढ़ेगी इसकी और जेड एक्सिस में इसकी विड्थ बढ़ेगी, इस तरह से देखिए। बट हमें अभी इसमें इसकी इसमें साइज डिफ़ॉल्ट ही रखनी है।
क्योंकि हमारे जो भी है कट्स वगैरह वो अंदर की साइड में हमें ओवरसाइज मटेरियल नहीं चाहिए या स्टॉक ओवरसाइज नहीं चाहिए, तो हम इसे क्लोज कर देते हैं अभी। और फिर से हम यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे, जनरेट toolpath हो गया है हमारा, sorry generate tool path, tool path अब क्रिएट हो गया है। देखिए यहाँ पे सारे ब्लू थे तो वो ब्लैक हो गए, मतलब हमारा जो भी जनरेट प्लान था वो देखिए यहाँ पे शो हो रहा है। अब हम यहाँ पे मशीनरी या सिमुलेशन क्रिएट करेंगे, तो सिंपली आपको फिर से राइट क्लिक करना है और यहाँ पे Simulate toolpath इसको ओपन करना है। देखिए इस तरह से इसके फीचर्स कहाँ कट लगने वाले वो सारे कट्स का कलर इस तरह से शो होगा। और आप यहाँ से इसे हम प्ले करेंगे, इस तरह से प्ले करेंगे। देखिए ये कट इस तरह से होगा। ये कटर सबसे पहले ऐसी मिल कटर सेट होने वाली है। ये रफ, रफ मशीनिंग है। हम यहाँ से इसकी स्पीड भी बढ़ा सकते हैं। एक रफ मशीनिंग है और एक फाइनल मशीनिंग है, दो कटर इसमें सेट होती है। देखिए इस तरह से। अब, अब हमें इसमें एक्स्ट्रा कोई जैसे थ्रेड है, होल थ्रेड वगैरह जो भी क्रिएट करेंगे तो उसके लिए अलग से फीचर्स आपको क्रिएट करना पड़ेगा, वो यहाँ पे ऑटोमेटिक सिस्टम सेट नहीं कर पाएगी। इसमें जैसे हम यहाँ पे देखिए राइट क्लिक करेंगे और यहाँ पे mill operation 2.5 axis mill operation, यहाँ पे rough mill, counter mill, face mill, thread mill. अब जैसे हम थ्रेड मिल में जाते हैं, अब यहाँ पे कोई थ्रेड मिल करना है तो थ्रेड मिल में देखिए यहाँ पे कोई भी ऑप्शन शो नहीं हो रहा है। तो यहाँ पे फीचर में जाना है। फीचर में जाने के बाद यहाँ पे जैसे आपने थ्रेड क्रिएट किए हैं तो उसे सिलेक्ट करना है और अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे थ्रेड का जो भी होगा वो सब यहाँ पे देखिए क्रिएट फीचर, ये आपको खुद सेट करना पड़ेगा। उसका पाथ सेट, पाथ सिलेक्ट करने के बाद जितने भी साइज के थ्रेड है वो थ्रेड सेट करने पड़ेंगे। ऑपरेशन, ये देखिए थ्रेड के जो भी प्रीव्यू है वो यहाँ पे आप देख सकेंगे और इसमें टूल्स कौन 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 से यूज होते हैं वो सारे टूल्स यहाँ पे शो होंगे। आप अलग से ऐड करना चाहते हैं तो ऐड भी कर सकते हैं।
तो इस तरह से देखिए ये एडवांस लेवल में हमें अगर इसका मिल का कोई भी ऑपरेशन चेक करना है या सेट करना है तो उसके लिए थोड़ा टाइम ज़्यादा लगेगा, लंबा टाइम लगेगा। फीचर सारे आपको ही खुद को सेट करने पड़ेंगे, उसके जो भी है toolpath वगैरह वो खुद को ही क्रिएट करना पड़ेगा। तो उसके लिए हम आगे वीडियो बनाएंगे। Simulate toolpath, और यहाँ पे देखिए। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मालविया कैड को फॉलो ज़रूर कीजिए।